अगर आपको जो मनिपूर को चोट लगी अगर आपको चोट नहीं लगी तो आप कंगोरेस पार्टी के नहता नहीं बन सकते हैं हम इंडिया हैं और जैसे ही हमने नाम लिया उसी इंडिया को नरेंद्र मोधी जी ने गाली देनी शुरू कर दी नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलनी है यही आपका काम है और कुछ बोलने की सरुद नहीं है मनिपूर में इन्होंने नफरत की बाजार खोली है चलिए हम जाके महबत की दुकान खोलते हैं अगर किसी महिला का बालतकार होता है तो आपके दिल में दर्द नहीं होता तो आप Congress Party के नेता नी बन से देश में कि विचारधारा की लड़ाई चल रही है एक तरफ RSS, BJP की विचारधारा और दूसरी तरफ Congress Party की विचारधारा पार्टियों बहुत हैं विपक्ष में पार्टिया है लगर विचारधारा की जो लड़ाई हो वो BJP और RSS और Congress की विचारधारा की बीच में लड़ाई हो ने हैं hedge कोजस की विचार धारा या फो सितेुशन की कि मिचार धारा बेश को जोड़ने के किमिश्वारा अ सब को एक सात लेने की भी जार आधा जो हमारा यह गया अन्यों को थे सोचल सस्टम है उसके ख़लाफ लड़ने की विचार अधारा कॉंगरिस की है। RSS और BJP चाहते हैं कि चुने हुए लोग इस देश को चलाएं। पूरा का पूरा धन चुने हुए लोगों के हाथों में हो। सारे के सारे इंस्टिटूशन्स उन्हीं लोगों के कंट्रोल में रहें। चाहे वो चुटीश की हो, चाहे वो उन्हीं के कंट्रोल में रहे। हम चाहते हैं कि यह जो हमारे इंस्टिटूशन्स हैं, यह जो हमारे देश है, ये सब का है हर जात का है हर धर्म का है और सम लोगों को इस देश में रक्षा मिलनी चाहिए एकता होनी चाहिए भाई चाहिए ये लड़ाई है आपने देखा मनिपूर में क्या हो और क्या हुगा है और आपको अश्चरियों होगा कि प्रधान मंत्री जी ने मनिपूर के बारे में एक श्रद देगा आपको लगा होगा कि देश के प्रधान मंत्री जब देश का एक प्रधेश जल रहा है तो देश का प्रधान मंत्री कुछ ना कुछ तो कहेगा आप में से बहुत सारे लोगों को लगा होगा कि देश का प्रधान मंत्री हवाई जहाज में जाकर इमफाल में कम से कम इमफाल में लोगों से बात करेगा पिछले कोई भी प्रधान मंत्री होते हैं कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री तो वहीं बैठ जाते हैं मगर आपको उस्चरे होगा कि हें इस कि हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री बचल्णी नरेंद्र लूगं मनिपूर कूनी जा रहा है मनिपूर प्पे कि बारे में गोआ कर जट This क्योंकि नरेंद्र मोदी जी चुने हुए लोगों के प्रधान मंत्री आरेसेस के प्रधान मंत्री उनको मनिपूर से कोई लेला देला नहीं वो जानते हैं कि उनकी विचार धारा ने मनिपूर को जलाया है मगर जो मनिपूर में दुख है दर्द है जो महिनाओं को चोट पहुंची है उससे नरेंद्र मोदी जी को कोई फरक ने बढ़ा है और मैं आपको गैरेंटी दे के कह सकता हूँ कि जिस मनिपूर ने प्रधान मंत्री के दिल में दर्द नहीं पहुंचाया वही मनिपूर इस मीटिंग में हमारे हर कार्यकरता के दिल में दर्द पहुंचाया कि आपको लग रहा है हर यूद कार्यकरता को लग रहा है कि भाई हमारे देश में लोकों को चोट लग रही है लोकों को दुक रहे है हमें उनके साथ खड़ा होना चाहिए मनिपूर में जाके खड़े होना चाहिए अगर मनिपूर में नहीं चाह सके तो जहां हम कड़े हैं हमारे गिल में जो दर्द है जो हमारी भावना है उनके लिए तो मेरा कहना है यह फरक है वो सिर्फ सत्ता चाहते हैं और सत्ता के लिए कुछ भी कर देंगे मनिपूर को जला देंगे बाकी देश को जला देंगे हर्याना पंजाब उत्तर प्रदेश सारे देश को जला देंगे क्योंकि इनको सिर्फ सत्ता चाहिए और कुछ नहीं चाहिए इनको देश के धर्द से कुछ फरक नहीं पड़ता, दुख से कोई फरक नहीं पड़ता, इनको सिरुफ सत्ता चाहिए और ये लड़ाई है, एक तरफ आप बैठे हो, आप कॉंग्रेस पार्टी के बहुनिश्य हो, आपके दिल में देश की प्रेम है जब देश को चोट लगती है, कहीं में हो, वनिपूर में हो, टमिल नाडू में हो, जमू कश्मीर में हो, उत्तर प्रदेश में हो, कहीं भी हो, जब देश को चोट लगती है, देश की इसी नागरिक को चोट लगती है, चाह वो हिंडू हो, मुसल्मान हो, सिक हो, हिसाई हो, ट गौली बोलता हो आपके दिल में चोट लगेगी एकदम आप उदास हो गए आपको पता भी नहीं लगेगा मूप क्यों घराब हो गया मगर उनके दिल में ऐसी कोई बात नहीं है RSS के लोगों को BJP के लोगों को कोई दर्द नहीं हो रहा कोई दुखनी है उनके दिल में क्योंकि हिंदुस्तान को बातने का काम यह करते हैं और साथियों से करे आ रहे हैं तो यह आपकी रडाई है और रास्ता भी बिल्कुल क्लियर है भारत चोड़ों याक्रा नहीं दिखाया जनता के बीच में जाहिए जनता से गले लगिए थोड़ा कश्ट भाईए थोड़ा डर्द सहिए और अगर आप यह काम करेंगे तो आप आने वाले समय में कॉंग्रेस पार्टी के नेता बनेगे अगर आपको जो जब मनिपूर को चोट लगी अगर आपको चोट नहीं लगी तो आप कंग्रेस पार्टी के नेता नहीं बन सकते अगर किसी महिला का बहुतकार होता है तो आपके दिल में दर्द नहीं होता तो आप कंग्रेस पार्टी के नेता नहीं बन सकते हैं तो जो आपके दिल में जो दर्द होता है उसका कारण आपकी देश भकती है कि आप अपने देश से प्यार करते हो तो अगर आप अपने देश से प्यार करते हो तो फिर आपको देश से जुड़ना भी पड़ेगा जुड़ोगे कैसे जनता के बीच में जाके उनकी कठी नायों को समझके उनके बीच में रहके और एक दूसरे से प्यार और महबत से बरताब करके भारजुड याकरा में बहुत अच्छा नाया निकला नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलनी है यही आपका काम है और कुछ बोलने की सरद नहीं है मनिपूर में इनोंने नफरत की बाजार खोली है चलिए हम जाके मुहबत की दुकान खोलते हैं जहां भी ये नफरत फैलाते हैं वहां आप जाके मुहबत की दुकान खोले और देखिए मज़े की बात देखिए ओपोजिशन अलाइंस ने बहुत सुन्दर नाम चुना जो हमारे दिल से निकला इंडिया हम इंडिया हैं और जैसे ही हमने नाम दिया उसी इंडिया को नरेंद्र मोधीजी ने गाली देनी शुरू कर दी उन्हेंने ये भी नहीं सोचा कि मैं इस पवित्र शब्ध हिंदुस्तान को गाली दे रहा हूँ इतना गमंड है इतना आंकार है तो आप जाईए मौपत की दुकाने खोलिए और इस सिर्फ जंता के बीच में नहीं सिर्फ मनिपूर में अपने घर में भाई के साथ बहन के साथ माटा पिता के साथ अपने कॉलीग्स के साथ यूद कॉंगर्स की टीम के साथ आप मौपत फिलाइए उनको नफरत फिलाने दीजिए मुश्किल समय है बीजेपी की सरकार है आप पर आकरमन करते हैं डरो मत खड़े हो जाओ पीछे मत अटो मैं आप सब को कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा की रक्षा करने के लिए बधाई देता हूँ और जो आपकी अगली मीटिंग होगी उसमें मैं आपको जूम से नहीं मगर वहां आकर आपसे बातचीत करने हुआ बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करने हैं बाकि आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हों तो कमेंट बॉक्स में आप सातरा मंत्रित हैं इसके अलावा हमारे वीडियोज आपको अलग-अलग ठिकानू जैसे फेस्टबुक, इंस्टग्राइम, ट्विटर पर भी देखनी को मिलेगें जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिये गया है शुक्रिया